हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस sainik और Ex-servicemen news में। दोस्तों एक बार फिर से बात करेंगे pensioners के लिए पीसीडीए का जो है एक नया सर्कुलर आया हुआ है और पीसीडीए ने इस सर्कुलर में जो है सभी pensioners के लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मेंशन किए गए हैं। और जो सबसे बड़ी चीज़ ये है कि अब जो है पेंशन पेमेंट को लेके कि पेंशन किस तरीके से पेंशन का पेमेंट होगा उसको लेके अभी जो है नए आदेश जारी किए गए। और सबसे बड़ी चीज़ है कि जो सबसे पहले शुरू से होता चला आ रहा था पेंशन पेमेंट का, उसमें चेंज किया गया है, उसमें बदलाव किया गया है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में, जो कि, अ, pensioners के पीसीडीए से पेंशन पेमेंट को रिलेटेड है। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों अब जो है बैंकों द्वारा जो पेंशन पेमेंट है वो बंद की जाएगी और उसके पीछे जो सबसे बड़ा रीज़न बताया जा रहा है वो यही है कि अब जो माइग्रेशन था, जिसमें कि कई लोगों की पेंशन पहले आ रही थी, कई लोगों की बाद में आ रही थी, अब वो माइग्रेशन ख़त्म हो चुका है। तो अब सबकी पेंशन जो है एक ही टाइम पे आएगी और वो हम बात कर रहे हैं जिन लोगों का माइग्रेशन हो गया है, जो 2016 के बाद के या 2015 के बाद के जितने भी <clears throat> पेंशनर थे जिनका माइग्रेशन हो गया है, उनका पूरा का पूरा जो है बैंक से जो भी पेंशन पेमेंट होती है वो नहीं होगी। अब वो सिस्टम फॉर पेंशन एडमिनिस्ट्रेशन जो है उसके थ्रू होगी। और इसके बाद से जो है नई माइग्रेशन भी शुरू हो गई है। तो जो मेन इसका मोटिव है कि सबको जो है एक टाइम पे पेंशन मिले और sparsh के थ्रू ही मिले। तो उसी की वजह से दोस्तों जो है, अ, बैंक से अब पेंशन का भुगतान बंद हो जाएगा आने वाले टाइम में। और बाकी जो छोटी-मोटी खबरों में जैसे कि दोस्तों हर स-, राज्य जो है सैनिकों के लिए कुछ ना कुछ कर रहा है, उसी तरीके से कई राज्यों में अब सैनिकों को, जो लोग sainik जो है वीर गति को प्राप्त होते हैं, उनको जो है 1 करोड़ की राशि तक का जो है प्रबंध किया गया है। और जो मेन है जो पीसीडीए का है, जो कि पूरा का पूरा फोकस sparsh पेंशन पेमेंट पे है, तो आने वाले टाइम में चाहे वो अभी जल्दी रिटायर हुए, अ, pensioners हैं या पुराने pensioners हैं, उन सबको जो है एक टाइम पे जो है sparsh से ही जो है पेंशन का भुगतान होगा। दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट सभी pensioners के लिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.